दोस्त, इस वीडियो में हम बात करेंगे polka dot का। डॉट में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या इसका सपोर्ट जोन है, क्या इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे आपके एंट्री के बारे में, आपके टारगेट के बारे में। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अगर यहाँ पे हम polka dot के ओवरव्यू की बात करें तो करंट प्राइस आपको 5.3 डॉलर के रेंज में देखने को मिलता है, 0.5% का अपसाइड मूवमेंट है। अगर इसके हम 24 आवर के फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 5.2 से लेके 5.3 के बीच में देखने को मिलता है। अभी देखिए, इसका जो प्राइस है वो आपको मिड में देखने को मिलता है। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया भी था जब इसका प्राइस 5.8 के रेंज में था कि वहाँ से करेक्शन होगी, हम जाएंगे 4.8 के रेंज में, तो वहाँ पे आपको देखने को मिला डॉट का प्राइस। अगर आपने वीडियो को देख के अपनी बाइंग करी होगी तो अभी प्रॉफिट में होंगे और अभी आपने इसको होल्ड करना है, एटलीस्ट आप यहाँ पे 3x से लेके 4x का रिटर्न गेन करें। अब अगर इसके हम मार्केट कैप की बात करें, ये आपको 6 बिलियन के ऊपर देखने को मिलता है। 24 आवर में इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम 128 मिलियन की है। अभी ट्रेडिंग वॉल्यूम कम है, पर जैसे जैसे इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ेगी इसके प्राइस में आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। अगर इसके हम सप्लाई की बात करें तो सर्कुलेटिंग सप्लाई, टोटल सप्लाई दोनों आपको 1 बिलियन के ऊपर देखने को मिलता है। मैक्सिमम सप्लाई इन्फिनिटी है, मतलब टाइम टू टाइम मार्केट में सप्लाई आती रहेगी। अब अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो इसके इन्फो में आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहां आप विजिट करके इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको लेटेस्ट अपडेट मिल जाएंगे। किसी भी कॉइन या टोकन में बाइंग करने से पहले आपको उसका यूज़ केस देखना होता है, तो polka dot का यूज़ केस इफेक्टिव है, इसलिए आप अपनी बाइंग करके और इसको लॉन्ग टर्म में होल्ड कर सकते हैं। पुराना और स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है, कहीं ना कहीं अगर ये अपने ऑल टाइम हाई भी लगाता है यहाँ से तो आपको टेन एक्स का यहाँ रिटर्न मिल सकता है। हालांकि ओवरऑल जितने भी आप पुराने प्रोजेक्ट देखेंगे वो पर ईयर जब भी बिटकॉइन की हाविंग होती है वो अपने एक न्यू हाई बनाते हैं, तो कहीं ना कहीं उम्मीद है यहाँ polka dot से भी। अगर इसके हम एक्सचेंज की बात करें, अभी की डेट में बहुत सारे एक्सचेंज पर लिस्ट है, आप जिस मर्जी एक्सचेंज से बाय कर सकते हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे और देखते हैं इसके चार्ट पैटर्न को। तो दोस्त आप देख सकते हैं अब हम आ गए हैं ट्रेडिंग व्यू पे। यहाँ हम डॉट का पेयर देख रहे हैं यूएसडीटी के साथ। पहले हमने यहाँ 4 आवर का टाइम इंटरवल लिया हुआ है। 4 आवर के टाइम इंटरवल पे अगर इसके हम पैटर्न की बात करें तो मैंने आपको बताया था कि जिस बॉटम में हमारी बाइंग हुई उसके बाद से आपको कंटिन्यूसली मार्केट में रिकवरी देखने को मिली और ये हमारा एक रेजिस्टेंस का लेवल निकल गया था जो कि आपको 5.8 का देखने को मिला और उसके बाद से आपको मार्केट में यहाँ डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो मैंने आपको इसी के अकॉर्डिंग बताया था कि हम जब यहाँ पे बेरिश होंगे ना तो आके 4.8 पे होल्ड होंगे, उसके बाद से आपको अगेन रिकवरी देखने को मिलेगी। मैंने उसी टाइम ये चैनल बनाया हुआ था, तो इसके बाद से आपको रिकवरी देखने को मिली है। हालांकि जितना हमने एक्सपेक्ट करा था अभी मार्केट में अभी उतनी वॉल्यूम नहीं है, पर जैसे जैसे मार्केट में वॉल्यूम बढ़ेगी आपको इसके प्राइस में ग्रोथ देखने को मिलेगा। अब जिन लोगों की यहाँ पे बॉटम में बाइंग हुई है, क्योंकि मैंने पहले ही आप लोगों की बाइंग करवाई थी 3.6 से लेके 3.8 पे, तो अगर आपने मेरी वीडियो को देखे या मेरे अपडेट को देखे वहाँ पे अपनी बाइंग करी है तो आप स्टिल अच्छे खासे प्रॉफिट में चल रहे हैं। अगर आपने मेरी 2-4 दिन पहले की वीडियो देखी होगी तब भी आपकी जो बाइंग है वो 4.8 पे हुई है, आप तब भी प्रॉफिट में चल रहे हैं। अब फर्दर कहाँ पे एंट्री होगा इसके बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि अभी आपने इसको सेल नहीं करना, मैंने आपको बताया कि मेरा जो टारगेट है ना वो मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, एटलीस्ट यहाँ पे मुझे फाइव एक्स का रिटर्न मिले, पाँच गुना का रिटर्न मिले, और अगर मिनिमम मुझे बुक करना होगा तो मैं थ्री एक्स का रिटर्न बुक करूंगा। अब मैं आपको लेके चलता हूं इसके डेली चार्ट पे। तो दोस्त आप देख सकते हैं अब हम आ गए हैं इसके डेली टाइम इंटरवल पे। यहाँ मैंने आपको बताया था कि यहाँ आपको एक फॉलिंग एज का पैटर्न फॉर्म होता हुआ देखने को मिलता है, जो कि बुलिश पैटर्न होता है, और इसका ब्रेकआउट हो गया। ब्रेकआउट पे ही मैंने आपको यहाँ एंट्री दिया था। अब क्या है, धीरे धीरे ये अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा और जैसे ही ये हमारा रेजिस्टेंस का लेवल ब्रेक हो जाएगा, जो कि आपको 5.6 से लेके 5.5 का देखने को मिलता है, तब आपको जो यहाँ टारगेट है वो सेवन डॉलर के, नाइन डॉलर के, ट्वेल्व डॉलर के, ट्वेंटी डॉलर तक आपको ईजिली इसका जो प्राइस है वो मूव होता हुआ देखने को मिल सकता है। और अगर ये ट्वेंटी डॉलर तक जाता है तो थ्री एक्स आपका रिटर्न सेफ साइड होगा। और उसके बाद से अगर हम इसके ग्रोथ की बात करें, क्योंकि हमने बियर साइकिल अपना देख चुके हैं हम, और धीरे धीरे हम बुल साइकिल में एंटर हो रहे हैं, तो आप एक साल और अगर इसको होल्ड करेंगे तो ये आपको ईजिली 45 से 50 के रेंज में जाता हुआ देखने को मिलेगा। मतलब फाइव एक्स से लेके टेन एक्स के रेंज में आप कहीं पे भी अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। बाइंग रेंज अगर दोबारा की हम बात करें तो एक आप यहाँ फाइव डॉलर के रेंज में अपनी बाइंग कर सकते हैं, और दूसरे के लिए आपने वेट करना है कि अगर आपको 4.5 के रेंज में मिलेगा तो आपने पार्शियल एंट्री लेके डीसीए करना है। तो होप आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छे लगते हैं प्लीज़ वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।